आपका न्यू सेशन स्टार्ट हो गया है और आज जो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं केमिस्ट्री का first chapter chemical reactions and equations. ये चैप्टर आपको थोड़ा टफ लगेगा क्योंकि एक्चुअली ये बेसिक फाउंडेशन है केमिस्ट्री का, जो अब आपकी मेन केमिस्ट्री यहाँ से स्टार्ट होती है। मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो स्टार्टिंग से एंड तक देखिए। मैं बहुत सिंपल और इजी मेथड में आपको केमिस्ट्री बहुत इजी सब्जेक्ट और बहुत स्कोरिंग सब्जेक्ट है। आप मेरा वीडियो रोज 15 मिनट्स देखिए, मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। मैं वीक में दो वीडियोस आपको डालूँगी, आप इजीली आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएँगे और आप बोर्ड में के साइंस के अंदर फुल मार्क्स लेके आओगे, ये मेरी आपको गारंटी है। तो हम इसी के साथ स्टार्ट करते हैं हमारा first chapter chemical reactions and equations. आज मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछ रही हूँ, आप उसका मुझे जवाब दीजिए। मेरा फर्स्ट क्वेश्चन है, what happens when milk is left outside during summer? हम यदि समर में मिल्क को बाहर रख देते हैं तो क्या होगा? नेचुरली हम जा, जानते हैं मिल्क हमारा जो है वो स्पॉइल हो जाएगा, मिल्क खराब हो जाएगा। इसके बाद एक और मैं आपसे क्वेश्चन पूछना चाहती हूँ, if food is left outside for few days, यदि हम फूड को समर में या नॉर्मल टाइम में भी तीन चार दिन के लिए उस पर बाहर रख देते हैं, क्या होगा? हम सब जानते हैं फूड से बैड स्मेल आने लगेगी और उसकी टेस्ट खराब हो जाएगी, टेस्ट खराब हो जाएगी, वो पूरी तरह से खराब हो जाएगा और उसके ऊपर फंगस आ जाएगी, उसके ऊपर फंगस डिपॉजिट हो जाएगी यदि हम फूड को बाहर रख देते हैं। If grapes are kept outside, आप फ्रूट या कोई भी फ्रूट है या ग्रेप्स है, इसको आप कुछ दिन के लिए बाहर रख देते हो तो आप देखते हो कि ग्रेप्स भी खराब हो जाएँगे। किस लिए खराब होंगे? इसमें हो जाएगा फर्मेंटेशन, इसमें हो जाएगा फर्मेंटेशन। इसके अलावा यदि आयरन नेल या आयरन आर्टिकल्स है रेनी सीजन में जब एटमॉस्फेयर ह्यूमिड होता है, हम इसको बाहर एक्सपोज करते हैं तो हम सब जानते हैं कि आयरन के अंदर रस्ट डिपॉजिट हो जाएगी, ब्राउन कलर की रस्ट डिपॉजिट हो जाएगी और ये ब्राउन कलर की पाउडर कंटिन्यूसली निकलती जाएगी। व्हेन फूड और राइस इज कुक्ड, हम सब जानते हैं रॉ फूड या रॉ राइस जब हम इसमें वाटर डाल के उसको बॉईल करते हैं, जब कुक करते हैं, तब क्या होगा? फूड कुक जो होगा, जो रॉ राइस है और कुक्ड राइस है, इसमें टोटली डिफरेंट हो जाएगा। कुक्ड राइस की पूरी की पूरी प्रॉपर्टी चेंज हो जाएगी। हम इसको लिख सकते हैं चेंज इन प्रॉपर्टी।
Change in property. Suppose if we are not feeling well, naturally आपको कभी हेडेक हो रहा है, हमें फीवर आ रहा है, तो आप देखते हो कि आपके पेरेंट्स आपको मेडिसिन दे देते हैं। तो मेडिसिन क्या करती है? मेडिसिन यहाँ हमारे बॉडी के अंदर जाके रिएक्शन करती है, हमारे बॉडी के अंदर जाकर रिएक्शन करती है और वन और टू आवर्स में हमें ठीक लगने लगता है। हम सब मिल्क से कर्ड बनना जानते हैं। अब जो मिल्क है, मिल्क की प्रॉपर्टी टोटली अलग होती है और जो हम कर्ड देखते हैं, हम सबको पता है कर्ड क्या है। Curd is lactic acid. Curd is lactic acid. तो मिल्क की प्रॉपर्टी और कर्ड की प्रॉपर्टी एकदम अलग है। तो मिल्क से कर्ड बनना किसी रिएक्शन की वजह से ही हुआ है। इसके अलावा रेस्पिरेशन है, डाइजेशन है, फोटोसिंथेसिस है, ये सारी प्रोसेस आप डे टू डे लाइफ में देखते हो। लेकिन मैं एक आपसे क्वेश्चन पूछना चाहूंगी, क्या यदि हमने मिल्क को बाहर रखा और जो मिल्क स्पॉइल हो गया, क्या उस स्पॉइल्ड मिल्क से हम वापस नॉर्मल मिल्क बना सकते हैं? हमारा आंसर होगा नो। नो क्यों होगा? क्योंकि इसके अंदर Chemical reaction हो गई, Chemical reaction हो गई और जो हमारा स्पॉइल्ड मिल्क है, जो हमारा प्रोडक्ट बन गया, वो कोई दूसरा ही प्रोडक्ट बन गया जो ओरिजिनल मिल्क से टोटली अलग है। इसके बाद मैंने आपको बोला जैसे हमने फूड को बाहर रखा, उसके ऊपर फंगस लग गई, उसकी खराब टेस्ट आ गई, उसकी बैड स्मेल आ गई, तो ये जो स्पॉइल्ड फूड हमारा हो गया उसकी प्रॉपर्टी टोटली अलग होगी हमारे जो ओरिजिनल फूड से, क्योंकि यहाँ पर क्या हुआ, Chemical reaction हो गई और Chemical reaction परमानेंट रिएक्शन होती है जिसे हम केमिकल चेंज कहते हैं। तो अब हम वापस इस जो स्पॉइल्ड फूड से हम हमारा नॉर्मल फूड नहीं बना सकते। उसी तरह यदि जो ग्रेप्स फर्मेंट हो गए हैं वो हम उसको नॉर्मल ग्रेप्स में कन्वर्ट कर सकते हैं? नो, क्योंकि ये जो ग्रेप्स है वो एटमॉस्फेयर की ऑक्सीजन से रिएक्ट करके फर्मेंटेशन इसमें हो गया। फिर मैंने आपको आयरन नेल बताया था, इसमें रस्ट डिपॉजिट हो गया, तो जो आयरन के आर्टिकल्स हैं वो एटमॉस्फेयर की ह्यूमिडिटी यानी वाटर वेपर्स एंड ऑक्सीजन से रिएक्ट करके रस्ट बना लेते हैं। रस्ट का फॉर्मूला होता है F E two O three dot X H two O, ये मैं आपको आगे कवर कराऊंगी। तो ये Chemical reaction हो गई। अब जो रस्ट ब्राउन कलर की पाउडर होती है उससे हम वापस आयरन नेल या वापस आयरन आर्टिकल नहीं बना सकते, क्योंकि ये परमानेंट चेंज हो गया। Chemical reaction हुई यानी केमिकल चेंज हुआ जो हमारा परमानेंट चेंज होता है। उसी तरह मैंने आपको बोला था जब राइस को हम कुक करते हैं तो जो रॉ राइस है अपनी प्रॉपर्टी लूज कर देता है, उसका जो नेचर है वो लूज करके कुक्ड राइस में कन्वर्ट हो जाता है और कुक्ड राइस की प्रॉपर्टी और जो रॉ राइस की प्रॉपर्टी टोटली अलग होती है।
इसी जैसे मैंने आपको बोला, जब हमें ठीक नहीं लगता हम मेडिसिन ले लेते हैं। मेडिसिन जो है वो Chemical से मिलकर बनती है, वो हमारी बॉडी के अंदर जाती है, Chemical reaction होती है और थोड़े टाइम में हमें ठीक लगने लगता है। वैसे ही मिल्क से कर्ड बनना इज ऑल्सो Chemical प्रोसेस, क्योंकि आप कर्ड से वापस मिल्क नहीं बना सकते। ये परमानेंट चेंज है, परमानेंट रिएक्शन है। मिल्क के अंदर कर्ड जब हम बनाते हैं Chemical reaction होती है और कर्ड में कन्वर्ट हो जाता है। वैसे ही रेस्पिरेशन, डाइजेशन, फोटोसिंथेसिस, ये सारी की सारी Chemical reaction है। मैंने आपको इतने सारे एग्जाम्पल दिए तो आपको समझ में आ ही गया होगा कि आज हम कौन सा चैप्टर पढ़ने वाले हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है केमिस्ट्री का। अब हम जानते हैं कि चेंजेस दो टाइप के होते हैं। आपने सेवेंथ एट तक पढ़ा है अभी तक, physical change, chemical change. Physical change में हम देखते हैं जैसे सपोज आइस से हम वाटर बनाते हैं। आइस को जब मैंने बाहर रूम टेम्परेचर पे निकाल के रख दिया, थोड़े टाइम बाद आइस वाटर में कन्वर्ट हो गया। बट आइस का फ-, अ, किससे बनता है? एच टू ओ, यानी वाटर का फॉर्मूला एच टू ओ है। तो आइस का भी एच टू ओ है, वाटर भी एच टू ओ है। यानी आइस में से वाटर बनना या वाटर को हम बॉईल करते हैं तो वाटर वेपर्स बन जाते हैं। इसमें जो सब्सटेंस है, अपना जो ओरिजिनल नेचर है, ओरिजिनल प्रॉपर्टी है, उसे चेंज नहीं करता। आइस एच टू ओ है, वाटर भी एच टू ओ है, वाटर वेपर भी एच टू ओ है। उसको हम कहते हैं फिजिकल चेंज, जो टेम्परेरी चेंज होता है। जो फिजिकल चेंज है ये टेम्परेरी चेंज होता है। ये स्टेट वापस हम वेपर से, आ, वाटर बना सकते हैं, वाटर से वापस हम सॉलिड आइस बना सकते हैं। लेकिन अभी हम, मैंने आपको जितने भी रिएक्शंस बताई ये सब है हमारे Chemical चेंज। हम सब जानते हैं कि Chemical चेंज होते क्यों हैं। मैंने आपको जैसे बताया यहाँ पर ये इतने सारे एग्जाम्पल, ये सारे Chemical चेंज हैं। और ये Chemical चेंज क्यों हुए? ड्यू टू Chemical reactions. और हम सब जानते हैं कि जो Chemical चेंज होता है वो परमानेंट चेंज होता है। जैसे मैंने आपको बोला स्पॉइल्ड मिल्क से आप नॉर्मल मिल्क नहीं बना सकते, आप कर्ड से वापस मिल्क नहीं बना सकते, आप रस से वापस आयरन नहीं बना सकते, क्योंकि ये परमानेंट चेंज है। तो मैंने जैसे आपको बताया इतने सारी एग्जाम्पल है। तो हमारा जो आज का टॉपिक है, जो मैं आपको 10 cbse का फर्स्ट चैप्टर, जो सबसे इंपॉर्टेंट एंड फंडामेंटल टॉपिक है हमारा Chemical reactions and equations. तो आप सबको पता लग गया है कि Chemical reactions के लिए हमें सिर्फ लैब में या इंडस्ट्री में जाने की जरूरत नहीं होती। हमारे अराउंड आप देखते हो, डेली लाइफ में देखते हो कितनी Chemical reactions होती रहती है। इसलिए ये जो चैप्टर, फर्स्ट चैप्टर जो आपका 10 cbse का है Chemical reactions and equation, ये सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ये बेस फाउंडेशन है केमिस्ट्री का। चलिए मेरे साथ आइए, मैं आपको बहुत सिंपल और इजी मेथड में इसको पढ़ाती हूँ। इसमें बहुत सारी रिएक्शंस आएँगी। तो हमारा फर्स्ट चैप्टर है Chemical reactions and equations. आप यहाँ पर देखिए, नीचे एक इक्वेशन मैंने दी है, यहाँ पर है एच टू यानी हाइड्रोजन, आपने लास्ट ईयर नाइन्थ में पढ़ा है सबने, ये हमारा हाइड्रोजन है, H2 मतलब हाइड्रोजन, हम सब जानते हैं हाइड्रोजन गैसियस स्टेट में होता है। हाइड्रोजन किससे कंबाइन हो रहा है यहाँ पर? ऑक्सीजन से। O2 होता है सिंबल ऑक्सीजन का। ऑक्सीजन भी कैसा है? गैसियस स्टेट में। हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन जब आपस में कंबाइन होते हैं तो ये बनाते हैं वाटर। वाटर है लिक्विड फॉर्म में। यहाँ मैं बहुत इंपॉर्टेंट आपको पॉइंट्स बताऊंगी कि जो हाइड्रोजन है इसकी प्रॉपर्टी डिफरेंट होती है, ऑक्सीजन जो है इसकी प्रॉपर्टी डिफरेंट होती है, लेकिन हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन जब आपस में रिएक्ट करते हैं और ये वाटर बनाते हैं तो वाटर की प्रॉपर्टी एंटायरली डिफरेंट होती है हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन से। तो आप यहाँ पर क्या हमें समझ में आता है कि जो हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन है, जो ओरिजिनल सब्सटेंस है, जो Chemical reaction में पार्टिसिपेट करने वाले हैं, यानी वो केमिकली रिएक्ट करने वाले हैं, जब ये आपस में रिएक्ट करते हैं तो जो ओरिजिनल सब्सटेंस है यानी हाइड्रोजन जो है वो और ऑक्सीजन, यहाँ पर ये ओरिजिनल सब्सटेंस है, ये अपना नेचर, अपनी आइडेंटिटी, अपनी प्रॉपर्टी लूज कर जाते हैं, इनकी प्रॉपर्टी नहीं रहती है और ये आपस में कंबाइंड हो जाते हैं, इनका नेचर, आइडेंटिटी, प्रॉपर्टी सब खत्म हो जाती है और ये एंटायरली डिफरेंट कंपाउंड के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं। और हम सब जानते हैं कि वाटर की प्रॉपर्टी हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन की प्रॉपर्टी से टोटली डिफरेंट होती है। इसके बाद हम देख लेते हैं, हम एक और इंपॉर्टेंट चीज आपको बताऊंगी। जब हम लेफ्ट हैंड साइड में जो भी लिखते हैं, हम जो लेफ्ट हैंड साइड में लिखते हैं यानी वो, वो सब्सटेंस होते हैं जो Chemical reaction में केमिकली रिएक्ट करने वाले हैं, जो केमिकली रिएक्ट होने वाले हैं, जो Chemical reaction में पार्टिसिपेट करने वाले हैं, जिन्हें हम लेफ्ट हैंड साइड में लिखते हैं, इन्हें हम कहते हैं रिएक्टेंट्स। और ये Chemical reaction का जो रिजल्ट आता है, जिसे हम हमेशा राइट हैंड साइड में लिखते हैं, इसे हम कहते हैं प्रोडक्ट। तो प्रोडक्ट को हम हमेशा राइट हैंड साइड में लिखते हैं, रिएक्टेंट्स को हमेशा हम लेफ्ट हैंड साइड में लिखते हैं। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ Chemical reaction क्या होती है। मैंने जैसे पहले आपको एक्सप्लेन किया था, chemical reaction is a chemical change. Basically chemical change होता ही है Chemical reaction की वजह से। यानी H2 और O2 ने वाटर बनाया, वाटर जो है परमानेंट चेंज है। आप वाटर से वापस नॉर्मल फिजिकल मेथड से हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन नहीं बना सकते। हम यदि वाटर रखा हुआ और हम सोचेंगे कि नहीं ये हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन में कन्वर्ट होगा, हो सकता है नहीं, क्योंकि ये परमानेंट चेंज है, ये Chemical चेंज है। तो Chemical reaction क्या होती है? When two or more than two substances combine and react with each other, they form entirely different compound. यानी सपोज एक कंपाउंड, एक, एक सब्सटेंस ए है, सपोज ये हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन है, एक सब्सटेंस ए है, एक सब्सटेंस बी है। यहाँ पर आप देख रहे हो हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन है। जब ये आपस में टू और मोर देन टू सब्सटेंस ये जब आपस में रिएक्ट होते हैं तो जो प्रोडक्ट बनाते हैं, जो कंपाउंड बनाते हैं, वो ओरिजिनल कंपाउंड से एंटायरली डिफरेंट होता है। तो इसकी डेफिनेशन एग्जाम में आती है तो आप क्या लिखेंगे? When two or more substances combine and react with each other, they form entirely different compound.
अब ये क्या है? It is a process in which original substance loses its nature and property and forming a new substance. जैसे मैंने अभी आपको बताया, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन, ये जो ओरिजिनल सब्सटेंस थे, इन्होंने अपनी नेचर, आइडेंटिटी, प्रॉपर्टी लूज कर दिया और ये एंटायरली डिफरेंट कंपाउंड के अंदर कन्वर्ट हो गए। During chemical reaction, old bonds break down and new bonds are formed. It is a rearrangement of atoms. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे आप यहाँ देख रहे हो, हम सब जानते हैं हाइड्रोजन और हाइड्रोजन के बीच सिंगल बॉन्ड होता है, ऑक्सीजन एंड ऑक्सीजन के बीच डबल बॉन्ड होता है। मैं यहाँ लिख देती हूँ, जैसे हाइड्रोजन एंड हाइड्रोजन के बीच में सिंगल बॉन्ड होता है, ऑक्सीजन एंड ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड होता है। तो ये जो इनके जो ओल्ड बॉन्ड्स हैं यानी ओरिजिनल बॉन्ड्स हैं, ये ब्रेक डाउन हो जाते हैं, ये ब्रेक हो जाते हैं और वाटर जो बनता है इसका अलग होता है। हम यहाँ देख लेते हैं हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, इस तरह से new bonds with new property बन जाता है। तो यानी chemical reaction में क्या होता है, ओल्ड बॉन्ड्स ब्रेक डाउन हो जाते हैं और न्यू बॉन्ड्स फॉर्म हो जाते हैं। बेसिकली हमने जैसे बोला, it is a rearrangement of atoms. आपको याद होगा आपने नाइन्थ में law of conservation of mass पढ़ा था। यहाँ पर हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन रिएक्ट होकर वाटर बना रहे हैं। आप देखोगे यहाँ पर कहीं भी यदि मैं चाहूँ वाटर की जगह अमोनिया NH3 ये बन सकता है क्या? नहीं, क्योंकि यहाँ पर नाइट्रोजन प्रेजेंट ही नहीं है। हम एटम को ना तो क्रिएट कर सकते हैं ना हम डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, सिर्फ हम इसकी एटमिक अरेंजमेंट चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन है तो यहाँ पर वाटर H2O या हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन से रिलेटेड कंपाउंड ही बनेगा। यहाँ पर नाइट्रोजन प्रेजेंट नहीं है तो नाइट्रोजन यहाँ पर नहीं आ सकता, क्योंकि it is a rearrangement of atoms. हमको कंजर्वेशन ऑफ मास में पता है एटम को हम क्रिएट नहीं कर सकते, हम एटम को डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, जैसे मैंने आपको अभी बताया था, रिएक्टेंट हम लेफ्ट हैंड साइड में जो लिखते हैं रिएक्टेंट होता है, राइट हैंड साइड में हम जो लिखते हैं प्रोडक्ट है। तो हम सिंपल इसमें बता सकते हैं it is a transformation of reactants to product, यानी रिएक्टेंट्स जो है केमिकली रिएक्ट हो रहे हैं और ये किसमें कन्वर्ट हो रहे हैं, प्रोडक्ट के अंदर। तो ये थी हमारी chemical reaction. और chemical reaction को हम जिससे रिप्रेजेंट करते हैं उसे हम कहते हैं केमिकल इक्वेशन, जो आपको इस चैप्टर में आगे पढ़ना है। हमें बैलेंसिंग भी पढ़ना है और बाकी सभी पढ़ना है। तो ये आपको क्लियर हो गया होगा केमिकल रिएक्शंस किसे कहते हैं। अब आपको केमिकल रिएक्शंस तो पता लग गया है कि केमिकल रिएक्शंस क्या होती है। अब सबसे पहले ये क्वेश्चन उठता है कि हमें पता कैसे लगेगा कि केमिकल चेंज हो रहा है, यानी वो टेम्परेरी चेंज है या परमानेंट चेंज है या वो केमिकल रिएक्शन हो रही है।
ये हमें आइडेंटिफिकेशन, हमें पता तो होना चाहिए किस तरह से हो रही है। तो बच्चों क्या होता है, जब भी Chemical reaction होती है तो उसके कुछ इंडिकेशंस होते हैं, उसके, उसके कुछ साइंस होते हैं, जिसे हम कहते हैं आइडेंटिफिकेशन ऑफ Chemical reactions, या हम कह सकते हैं characteristics of chemical reaction. Characteristics क्या होती है? ऑब्जर्वेबल कैरेक्टर, यानी कुछ साइंस होते हैं, कुछ कैरेक्टर्स होते हैं जिससे हमें पता लगता है कि Chemical reaction हो रही है। और ये सबसे इंपॉर्टेंट 5 कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, और यदि ये 5 कैरेक्टरिस्टिक हो रहे हैं इसका मतलब Chemical reaction 100% हो रही है। कुछ कुछ Chemical reaction में एक से ज्यादा दो तीन भी, अ, आइडेंटिफिकेशन, दो तीन भी कैरेक्टर्स प्रेजेंट होते हैं। फर्स्ट है हमारा चेंज इन स्टेट, लेकिन चेंज इन स्टेट का हमें दे-, देखना पड़ता है, इसके साथ दूसरा भी कैरेक्टर होना चाहिए, क्योंकि कई बार change in state physical change भी होता है, लेकिन Chemical चेंज में भी, जैसे मैं अभी आपको एग्जांपल में बताऊँगी, यदि चेंज इन स्टेट हो रहा है तो हम कह सकते हैं कि chemical reaction has taken place. या फिर चेंज इन कलर, यानी रिएक्टेंट का कलर अलग है, प्रोडक्ट का कलर अलग है, इसका मतलब कोई Chemical reaction हुई है। चेंज इन कलर यदि होता है तो हम कह सकते हैं कि Chemical reaction हो रही है। चेंज इन टेम्परेचर, इसको हम बहुत डिटेल में करेंगे। रिएक्शन में रिएक्टेंट का टेम्परेचर अलग है, जब Chemical reaction होती है और प्रोडक्ट वो बनता है उस प्रोडक्ट का टेम्परेचर अलग होता है। तो यदि चेंज इन टेम्परेचर होता है तो वो भी इंडिकेशन है Chemical reaction हो रही है, इसीलिए टेम्परेचर में चेंज आया है। एवोल्यूशन ऑफ गैस, रिएक्शन के दौरान यदि गैस इवॉल्व हो रही है, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, सल्फर डाइऑक्साइड है, एच टू एस है, तो वो भी इंडिकेशन है, एवोल्यूशन ऑफ गैस भी इंडिकेशन है Chemical reaction का। और लास्ट जो बहुत इंपॉर्टेंट है, फॉर्मेशन ऑफ पीपीटी यानी प्रेसिपिटेट, ये मैं आपको अभी डिटेल में बताऊँगी। यदि रिएक्शन में प्रेसिपिटेट फॉर्म हो रहे हैं तो वो भी इंडिकेशन है Chemical reaction का। तो हम वन बाय वन ये फा-, पाँचों के पाँचों पढ़ेंगे। पहले मैं आपको बताऊँगी चेंज इन फिजिकल स्टेट। मैं आने, जैसे आपको बताया है, सब chemical reactions are identified by change in state. यदि फिजिकल स्टेट में चेंज होता है तो वो हमारे लिए थोड़ा सा इंडिकेशन है कि Chemical reaction हो रही है। आप यहाँ पर एग्जाम्पल देख सकते हो, बर्निंग ऑफ कैंडल। आपको पता है हम जब कैंडल बर्न करते हैं वो फिजिकल चेंज नहीं है, that is chemical change. Candle है, हमको पता है कैंडल सॉलिड स्टेट में होती है, कैंडल बर्न करते हैं, कोई चीज बर्न करते हैं, इसका मतलब क्या है, वो एटमॉस्फेयर की ऑक्सीजन से रिएक्ट कर रही है। कैंडल सॉलिड है और ऑक्सीजन, एटमॉस्फेयर की ऑक्सीजन गैस है। ये जब आपस में रिएक्ट करता है तो हमें पता है कार्बन डाइऑक्साइड बनती है जो गैसियस फॉर्म में होती है। वाटर वेपर, यहाँ वाटर लिक्विड फॉर्म में नहीं बन रहा है, वाटर वेपर जो गैसियस फॉर्म में बनता है और इसके साथ बहुत अमाउंट में हीट निकलती है। हम केमिस्ट्री के अंदर हम हीट को इस साइन से दिखाते हैं, हीट निकलती है और आप देखते हो कैंडल बर्न होती है तो लाइट निकलती है। तो ये जो है सॉलिड जो है, कैंडल सॉलिड है, ये किसमें कन्वर्ट हो रही है? गैशियस स्टेट में कन्वर्ट हो रही है और हीट एंड लाइट प्रोड्यूस कर रही है। तो ये जो है ये इंडिकेशन होता है Chemical Reaction का। एक और एग्जांपल हम देखते हैं, हाइड्रोजन। हाइड्रोजन भी गैशियस स्टेट में होता है, oxygen is also in gas state. जब ये आपस में कंबाइंड होता है तो वाटर बनता है जो लिक्विड स्टेट में, यानी यहाँ पर जो गैस है वो किसमें कन्वर्ट हो रही है? लिक्विड में कन्वर्ट हो रही है। तो ये इंडिकेशन है चेंज इन फिजिकल स्टेट जो है, ये इंडिकेशन है कि Chemical Reaction हो रही है। अब हम दूसरा देख लेते हैं change in colour. Some chemical reactions are identified by change in colour. Reactant का कलर और होता है कुछ और प्रोडक्ट का कलर कुछ और होता है। तो जब कलर चेंज होता है तो ये भी हमारा इंडिकेशन है, क्योंकि ये ऑब्जर्वेबल कैरेक्टर है, ये हमारा इंडिकेशन है chemical reaction has taken place. चलिए अब हम एग्जाम्पल देखते हैं। हम ले लेते हैं कॉपर नाइट्रेट। हम सब जानते हैं, आप फॉर्मूला ध्यान से लिखिए, C U N O three whole twice, C U N O three whole twice. Nitrate का एन ओ थ्री होता है, आपको क्रॉस वैलेंसी नाइन्थ में पता है। Copper nitrate C U N O three whole twice, इसका कलर होता है ब्लू। कॉपर नाइट्रेट का कलर होता है ब्लू। जब हम इसको हीट करते हैं, जब एक टेस्ट ट्यूब ले लेते हैं, इस टेस्ट ट्यूब के अंदर हम कॉपर नाइट्रेट पाउडर डाल देते हैं और हम इसको बर्नर के ऊपर हीट करते हैं तो ये कन्वर्ट हो जाता है कॉपर ऑक्साइड सी यू ओ, यानी जो ब्लू कलर का पाउडर है वो कन्वर्ट हो जाता है ब्लैक कलर में। तो ये कॉपर ऑक्साइड, इसका ब्लैक कलर का पाउडर बन जाता है, ब्लैक कलर का कंपाउंड बन जाता है। NO2 गैस बनती है जो इवॉपरेट हो जाती है, ऑक्सीजन बनती है जो इवॉपरेट हो जाती है। यानी आपके टेस्ट ट्यूब में ब्लू कलर का कॉपर नाइट्रेट था और अब कौन सा पाउडर रह गया? ब्लैक कलर का कॉपर ऑक्साइड। तो ये ब्लू कलर से ब्लैक कलर में कन्वर्ट होना क्या हमें बताता है कि yes, chemical reaction has taken place. दूसरा एक और एग्जाम्पल दिखाती हूं मैं आपको, K two C R two O seven. ये बहुत इंपॉर्टेंट कंपाउंड है, इसका फॉर्मूला आपको हमेशा याद होना चाहिए, K two C R two O seven. इसका नाम है potassium dichromate, K two C R two O seven, potassium dichromate. ये ऑरेंज कलर का होता है। जब पोटेशियम डाइक्रोमेट को हम सल्फर डाइऑक्साइड से रिएक्ट कराते हैं तो जो भी कंपाउंड बनता है, एक कॉम्प्लेक्स कंपाउंड बनता है, इसका जो है कलर होता है ग्रीन कलर। आप स्लाइड में देखिए।
और जो कंपाउंड नया बन रहा है वो होता है ग्रीन कलर का। ये इंडिकेट करता है chemical reaction has taken place. एक और एग्जांपल हम देखेंगे, कॉपर सल्फेट एक्वस लेते हैं हम। कॉपर सल्फेट एक्वस का मतलब क्या होता है? सॉलिड को जब हम वाटर के अंदर डालते हैं तो उसे हम लिक्विड नहीं कहते, उसे हम कहते हैं एक्वस। कॉपर सल्फेट जिसको हम ब्लू विट्रियोल कहते हैं, आप सबको पता है इसका कलर ब्लू होता है, ये आप केमिस्ट्री लैब में इजीली देख सकते हो। तो जब हम कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन ले लेते हैं जो ब्लू कलर का होता है, इसके अंदर हम एक, ये आपको आगे एक्चुअली पढ़ना है, हम एक टेस्ट ट्यूब ले लेते हैं, इसमें हम कॉपर सल्फेट का ब्लू कलर का सोल्यूशन ले लेते हैं और इसमें हम आयरन नेल डिप करके रख देते हैं। आयरन नेल का आपको कलर पता है, अ, अ, सिल्वर ग्रे कलर का होता है। इस आयरन नेल को डिप करके रख दीजिए। थोड़ी देर बाद हम, थोड़ी देर बाद से एट नाइन आवर्स के बाद आप क्या देखोगे कि ये जो ब्लू ग्रीन कलर है ये डिसअपियर होके पेल ग्रीन कलर का बन गया। नेचुरली कॉपर सल्फेट ने आयरन के साथ रिएक्शन कर ली और ये जो कलर था, हमारे जो सोल्यूशन का कलर था वो पेल ग्रीन, ये ग्रीन कलर का बन जाता है। फेर-, फेरस सल्फेट ग्रीन कलर का फेरस सल्फेट बन गया और जो आयरन नेल है वो डिसअपियर होके कॉपर, आप कॉपर पाउडर देखते हो वो लाइट होती है ऊपर कलेक्ट हो जाती है, कॉपर कलर की कॉपर पाउडर कलेक्ट हो गई, यानी जो ब्लू कलर है वो कन्वर्ट हो गया ग्रीन कलर में, कॉपर सल्फेट कन्वर्ट हो गया फेरस सल्फेट के अंदर। तो ये चेंज इन कलर ये 100% इंडिकेशन है कि chemical reaction has taken place. अब हम थर्ड कैरेक्टरिस्टिक देखते हैं, चेंज इन टेम्परेचर, यानी टेम्परेचर में चेंज होता है, इसका मतलब ये इंडिकेशन है chemical reaction हैज हैपेंड। देखिए अब आप, some chemical reactions are identified by temperature change, यानी जैसे एग्जांपल है, ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है एग्जाम के लिए, ये एग्जाम में हर साल एग्जाम में पूछा जाता है। Calcium oxide CaO, calcium oxide जो सॉलिड स्टेट में है इसे हम कहते हैं क्विक लाइम। सिंपल लैंग्वेज में आप देखते हो चूना, क्विक लाइम कैल्शियम ऑक्साइड ये सॉलिड स्टेट में होता है। जब हम इसको वाटर में डिसॉल्व करते हैं, जब हम कैल्शियम ऑक्साइड यानी क्विक लाइम को हम वाटर में डिसॉल्व करते हैं तो हमारा जो बनता है calcium hydroxide, slaked lime. Calcium hydroxide का फॉर्मूला है, अ, अ, स्लेक्ड लाइम का फॉर्मूला है CaOH whole twice. ये फॉर्मूला है लाइम वाटर का, वो मैं उसको आपको बाद में कवर करूंगी। तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड स्लेक्ड लाइम बनता है, बहुत अमाउंट में हीट निकलती है। यानी ये आप स्लाइड में देखिए, बड़े-बड़े ड्रम ले लेते हैं, इसमें कैल्शियम ऑक्साइड डालते हैं, इसमें हम वाटर डालते हैं, बहुत अच्छे से इसको स्टर करते हैं, बहुत ज़्यादा अमाउंट में हीट निकलती है और स्लेक्ड लाइम बन जाता है। ये बेसिकली जो वाइट वॉश पेंटिंग के लिए जो किया जाता है वो ये इसी से बनाया जाता है। तो ये जो रिएक्शन है जिसमें टेम्परेचर जो हीट निकल रही है, हीट एनर्जी निकल रही है अलॉन्ग विथ प्रोडक्ट, ऐसी रिएक्शन को हम कहते हैं एक्सोथर्मिक। यानी आप जब बीकर को या यदि हम ड्रम में बना रहे हैं, आप जब इसको टच करते हो तो वो बहुत हॉट लगता है और बहुत फ्यूम्स निकलते हैं, क्योंकि हीट जो है अलॉन्ग विथ प्रोडक्ट बहुत अमाउंट में निकलती है। तो ऐसी रिएक्शन को मैंने जैसे बताया है, lots of heat is evolve during the reaction. आप जब इसको टच करोगे तो बहुत ज़्यादा हॉट लगेगा। ऐसी रिएक्शन को हम कहते हैं एक्सोथर्मिक। इसके नेक्स्ट स्लाइड में मैं एक्सोथर्मिक एंडोथर्मिक आपको कवर करूंगी। तो अलॉन्ग विद प्रोडक्ट रिएक्शन में जब प्रोडक्ट के साथ हीट निकलती है और जो हमारा सोल्यूशन, जो भी हमारा कंपाउंड बना है वो बहुत हॉट हो जाता है, यानी टेम्परेचर चेंज हुआ, हीट इंक्रीज, टेम्परेचर इंक्रीज हो गया, तो इस ऐसी रिएक्शन को हम कहते हैं एक्सोथर्मिक। तो ये इंडिकेशन है Chemical reaction हो रही है। एक और एग्जाम्पल हम देखते हैं। पहले हम एक एक्सपेरिमेंट ले लेते हैं, हम एक बीकर ले लेते हैं, ये आप लैब में भी आपको करके दिखाते हैं। इसमें हम जिंक ग्रैन्यूल्स लेते हैं। हम जिंक के बड़े-बड़े, अ, पीसेस नहीं लेते हैं, जिंक ग्रैन्यूल्स लेते हैं ताकि वो उसके सरफेस एरिया को इंक्रीज कर देता है, इसलिए हम बहुत पाउडर फॉर्म में लेते हैं, या तो जिंक पाउडर या जिंक ग्रैन्यूल्स, ताकि उसकी, अ, सरफेस एरिया इंक्रीज हो जाए यदि हम पाउडर फॉर्म में लेते हैं। हम ड्रॉप बाय ड्रॉप इसमें डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड डालते हैं, रिएक्शन होती है, हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होती है और आप जब इसको टच करते हो तो बीकर बहुत हॉट हो जाता है, क्योंकि ये रिएक्शन एक्सोथर्मिक है, प्रोडक्ट के साथ बहुत ज्यादा अमाउंट में हीट निकलती है। हम रिएक्शन देख लेते हैं। मैंने यहाँ जिंक ग्रैन्यूल्स लिया है, इसमें मैंने डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड डाला है, जैसे मैंने आपको बताया बीकर में रिएक्शन होती है हमारा जिंक सल्फेट, इसका नाम है जिंक सल्फेट। जिंक सल्फेट बन जाता है, हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होती है, यहाँ से जो है बबल के साथ हाइड्रोजन गैस निकलती है और आप जब इसको टच करते हो तो बीकर बहुत हॉट हो जाता है क्योंकि रिएक्शन एक्सोथर्मिक है, जो प्रोडक्ट के साथ हीट भी निकलती है। तो ये जो चेंज इन टेम्परेचर जो है ये इंडिकेशन है Chemical reaction का। ये मैंने तीनों बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक आपको पढ़ा दिए हैं। इसके अलावा दो और है, एवोल्यूशन ऑफ गैस, जिसमें हम देखेंगे हाइड्रोजन का कंफर्मेशन टेस्ट क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड का क्या है, एंड फॉर्मेशन ऑफ प्रेसिपिटेट। इसके अलावा कुछ एक्टिविटीज हैं एनसीईआरटी बुक में आपकी दी हुई है जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले मैंने अभी तक जितना पढ़ाया है आप उसको बहुत अच्छे से रिवाइज कीजिए। मेरा जो नेक्स्ट video है इसमें हम दो कैरेक्टरिस्टिक और इसके अलावा एनसीईआरटी की जो एक्टिविटी और इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन आंसर्स हैं जो बोर्ड में पूछते हैं हम वो करेंगे। मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और मैं बार-बार बता रही हूँ मेरे नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको फ्यूचर में भी ये बहुत काम आएंगे। तो पूरा इसको क्विकली नोट डाउन कीजिए।